हिमाचल में लगातार कोरोना मामले बढ़ रहे हैं। अब तो सचिवालय भी कोरोना से बच नहीं पाया है। कोरोना से बचने के लिए सचिवालय तक के कर्मियों को आंदोलन करना पड़ रहा है। कांग्रेस सचिवालय कर्मियों की मांगों का समर्थन करती है। सरकार कोरोना से निपटने के लिए पूरी तरह नाकाम रही। लोगों को राहत देने के बजाय सरकार ने कर पर कर लगाए, बस किराया बढ़ा दिया। मजबूरन कांग्रेस को सड़कों पर उतरना पड़ा। केंद्र ने जो बीस हजार करोड़ जारी किए, उसमें से हिमाचल को कितना हिस्सा मिला, जयराम बताएँ। ये बात कांग्रेस पार्टी प्रदेशाध्यक्ष कुलदीप राठौर ने शिमला में पत्रकार वार्ता में कही। इस दौरान उन्होंने कहा कि सरकार हिमाचल में कोरोना काल में एकत्रित किए करोड़ों रुपए का लेखा जोखा जनता के सामने रखे। भाजपा सरकार कोरोना काल में लूट का अवसर ढूंढ रही है, जिसका ताजा उदाहरण कोरोना काल में हुए घोटाले हैं। राठौर ने कहा कि कांग्रेस जब सरकार की जन विरोधी नीतियों के खिलाफ आवाज उठाती है तो उनके ऊपर मामले दर्ज होते हैं, जबकि सरकार लगातार समारोह कर सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियाँ उड़ा रही है। भाजपा के प्रवक्ता मंडी से आकर शिमला में सचिवालय से लेकर हाईकोर्ट तक में संक्रमण फैलाते हैं। नादौन के नेता दूसरे लोगों को संक्रमित करते हैं। शिक्षा मंत्री के बेटे रोहडू में क्रिकेट आयोजन में पहुँच जाते हैं, जहाँ उनका सहयोगी संक्रमित पाया जाता है। ऐसे नेताओं पर सरकार एफआईआर दर्ज करे। भाजपा अनुसूचित भाजपा अध्यक्ष बनाकर इतराने का काम ना करे व जाति, धर्म व क्षेत्र के नाम पर राजनीति ना करे, क्योंकि हिमाचल कांग्रेस में तीन अध्यक्ष अनुसूचित जाति के रह चुके हैं। भाजपा के नए मंत्रियों के शपथ ग्रहण के दौरान कई परंपराओं को तोड़ा गया है। एक तो मंत्रियों ने सोशल मीडिया में मंत्री पद की शपथ लेने से पहले ही पत्र डाल दिए। दूसरा, शपथ में विपक्ष के नेता तक को न्योता नहीं दिया गया। पीआरटीवी के लिए शिमला से पुष्पेंद्र की रिपोर्ट।